देश भर में शहीद समरसता मिशन आज अपने चरम पर पहुंच चुका है। ये मिशन अब कोई मिशन नहीं रहा, बल्कि एक ऐसे आंदोलन में तब्दील हो चुका है जिसकी तस्वीर समय समय पर हमारी आंखों से सामने आती रहती है। इसी कड़ी में मिशन के तहत सांवेर में राष्ट्र शक्ति स्थल का लोकार्पण किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि के तौर पर उत्तराखंड के राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह और मिशन के संस्थापक मोहन नारायण मौजूद रहे। देखिए एक खास रिपोर्ट। सांवेर के बाजार चौक पर आजाद देशभक्ति का नजारा दिखाई पड़ रहा था, क्योंकि यहां पर शहीद समरसता मिशन के तहत शहीदों की याद में राष्ट्र शक्ति स्थल का लोकार्पण किया गया था। इस मौके पर कीर्ति चक्र से सम्मानित शहीद गोपाल सिंह जादौन, ऑपरेशन मेघदूत में शहीद हुए भगवान सिंह गुलिया की याद में स्मारक का लोकार्पण किया गया, जिसमें शहीद गोपाल सिंह जादौन की माता जतन कुंवर और शहीद भगवान सिंह गुलिया की पत्नी अरुणा गुलिया का सम्मान किया गया। कार्यक्रम में शहीद समरसता मिशन के संस्थापक मोहन नारायण ने उत्तराखंड के राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह की तारीफ करते हुए कहा कि 2017 से उन्हें गुरमीत सिंह का आशीष मिलता रहा है। उन्होंने इस पथ पर चलने का रास्ता दिखाया और हमेशा साथ दिया। इसी का परिणाम है कि वे समिति संस्थाओं में इतने बड़े मिशन को अंजाम दे पा रहे हैं।
मैं हृदय के अंतःकरण से कहता हूं कि मैं जब भी सर को देखता हूं, हम सन 2007 से प्रत्यक्ष रूप से साथ में उनके आशीष, उनके सानिध्य और उनके साथ एकात्म होकर के काम कर रहे हैं। हम जैसे झोपड़ियों में पैदा हुए गरीब लोगों के मन में इतना साहस कहां से आया कि जैसे उन्होंने पूरे हिंदुस्तान के शहीदों की समस्याओं के निराकरण का बीड़ा उठा लिया। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो आप इस प्रतिमूर्ति का दर्शन कीजिए, जिनके भीतर गुरु नानक देव का आद-, गुरु नानक देव का आध्यात्म और गुरु Govind सिंह जी का शौर्य ये प्रकट रूप से दिखाई देता है। सर हमारे मार्गदर्शक है, संरक्षक है, गुरु हैं।
हम जब कभी भी अपने जीवन के अंतर्द्वंद्वों में फंसे होते हैं, किम कर्तव्य विमूढ़ की स्थिति में होते हैं, जीवन की प्रतिकूल परिस्थितियां, जीवन के उतार चढ़ाव हमें नकारात्मक सोचने पे मजबूर कर देते हैं, तब मेरे पास उसका एक ही उपाय होता है, मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर मैं श्रद्धेय सर का फोटो देख लेता हूं और बिना किसी बात के ही सारी समस्याओं का समाधान हो जाता है।
आपको बता दें, शहीद समरसता मिशन का उद्देश्य है कि अब तक देश के लिए शहीद हुए छत्तीस हजार से ज्यादा सैनिकों का राष्ट्रीय शक्ति स्थल स्मारक बनाना है, ताकि देश के एक एक व्यक्ति उससे प्रेरणा लेकर अपने अंदर देशभक्ति का जज्बा कायम कर रखे। वहीं इस मौके पर कार्यक्रम के आयोजक राष्ट्रीय शक्ति स्थल के संयोजक जीतू झालरिया का भी साफा पहनाकर सम्मान किया गया। Bureau report, MP news, Sanwer.